2024 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi एक और यात्रा निकालने जा रहे हैं। इस बार Rahul Gandhi की यात्रा पूरब से पश्चिम की तरफ होगी। आपको याद होगा 2022 में Rahul Gandhi ने पहली बार bharat jodo yatra निकाली थी और तब उनकी यात्रा जो है वो दक्षिण से उत्तर की तरफ गई थी। कन्याकुमारी से कश्मीर तक का सफर Rahul Gandhi ने तय किया था। उनके साथ congress के तमाम नेता और कार्यकर्ता भी पूरे रास्ते मौजूद रहे और Rahul Gandhi की bharat jodo yatra का फायदा भी देखने को मिला। Rahul Gandhi की bharat jodo yatra का असर कहिए कि कर्नाटक और तेलंगाना में आज congress की सरकार बन चुकी है और ऐसे में ठीक 2024 लोकसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली BJP को टक्कर देने के लिए Rahul Gandhi फिर से यात्रा करने जा रहे हैं और इस बार Rahul Gandhi की यात्रा शुरू होगी मणिपुर से और जाएगी यात्रा मुंबई तक। मतलब ये 14 राज्य होकर के गुजरेगी यात्रा। जो Rahul Gandhi की ये Bharat Nyay Yatra है ना, पहले उन्होंने bharat jodo yatra निकाली थी, अब Rahul Gandhi Bharat Nyay Yatra निकालने जा रहे हैं और Bharat Nyay Yatra के जरिए Rahul Gandhi congress को मजबूत करने के लिए तमाम कोशिशें भी करने वाले हैं। इसके लिए अब india गठबंधन के दलों को न्योता भी दे दिया गया है कि india गठबंधन के जो दल हैं, उनके जो बड़े चेहरे हैं, बड़े नेता हैं, वो भी Rahul Gandhi की इस यात्रा में शामिल हों और विपक्षी जो गठबंधन है, विपक्षी एकता है, उसको मजबूत करने की कोशिश करें। चलिए अब आपको बताते हैं कि Rahul Gandhi की जो Bharat Nyay Yatra है वो कितना असर डाल पाएगी और क्या 2024 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले Rahul Gandhi का ये मास्टर स्ट्रोक congress को फायदा दिला पाएगा, india गठबंधन को मजबूत कर पाएगा या भारतीय जनता पार्टी को चुनौती दे पाएगा, ये भी एक बड़ा सवाल है। चलिए आपको एक एक करके बताते हैं। Rahul Gandhi की जो Bharat Nyay Yatra है वह 14 जनवरी से शुरू होगी और 20 मार्च तक चलेगी। लगभग मार्च में, मार्च के आसपास ही लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान भी हो सकता है। अप्रैल और मई के आसपास लोकसभा चुनाव हो सकते हैं और उससे ठीक पहले Rahul Gandhi की यात्रा निश्चित तौर पर एक बड़ा मूव माना जा रहा है, एक बड़ी जो है रणनीति मानी जा रही है, क्योंकि 2022 में जब सितंबर में Rahul Gandhi ने bharat jodo yatra शुरू की थी, उनकी यात्रा दक्षिण से उत्तर की तरफ गई और कई राज्यों में उसका धीरे-धीरे फायदा भी देखने को मिल रहा है। जहां-जहां विधानसभा चुनाव हुए कुछ राज्यों में congress को बड़ी सफलता भी मिली। मणिपुर से मुंबई तक Rahul Gandhi की यात्रा होगी। लगभग 6200 किलोमीटर यात्रा के दौरान Rahul Gandhi सफर करेंगे। 14 राज्यों की 355 लोकसभा सीटों पर यह यात्रा सीधा-सीधा जो है अपना असर भी दिखा सकती है। मतलब 355 लोकसभा सीटें, 543 लोकसभा सीटें हैं कुल लोकसभा में, और उनमें से 355 सीटें अपनी Bharat Nyay Yatra के जरिए Rahul Gandhi कवर करने वाले हैं। तो मतलब 2024 लोकसभा चुनाव से पहले एक बड़ा फैसला congress का, Rahul Gandhi की, और देखना होगा ये कितना असर दिखा पाती है। क्या इन 355 सीटों में से congress मैक्सिमम सीटों पर फाइट कर पाती है? चलिए अब आपको राज्यवार भी समझाते हैं कि कहां-कहां से यात्रा Rahul Gandhi की गुजरने वाली है। मणिपुर, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, गुजरात, नागालैंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, असम, झारखंड, मध्य प्रदेश, मेघालय, ओडिशा और राजस्थान। मतलब ये यात्रा जो है ये गुजरने वाली है इन इन राज्यों से। सबसे पहले Rahul Gandhi की जो यात्रा है वो मणिपुर, नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल जाएगी, बिहार, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और अंत में महाराष्ट्र में यात्रा, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में इस यात्रा का समापन होगा। ये वो चौदह राज्य हैं जहां Rahul Gandhi की Bharat Nyay Yatra गुजरेगी और इन इन राज्यों में ये बड़ी सीटें 355 लोकसभा की सीटें इन चौदह राज्यों में पड़ती हैं। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा इनमें से Rahul Gandhi कहां-कहां अपना असर दिखा पाते हैं। अब आप देखिए कि इनमें चुनौतियां कहां हैं। सबसे बड़ी जो चुनौती है Rahul Gandhi के सामने राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में है और अभी अभी छत्तीसगढ़ congress के हाथ से गया है, महाराष्ट्र है, गुजरात है। इनमें खासकर राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश और गुजरात वो राज्य है जहां लोकसभा के चुनाव में 2014 के बाद से congress का जो प्रदर्शन रहा है वो बेहद ही निराशाजनक रहा है। राजस्थान में तो खाता नहीं खुल रहा है, गुजरात में भी खाता नहीं खुल रहा है, मध्य प्रदेश में भी एक, एक दो सीटें मिल जा रही हैं, उत्तर प्रदेश में भी एक दो सीटों पर ही congress को संतोष करना पड़ रहा है। ऐसे में ये वो राज्य है जहां congress के लिए बड़ी चुनौतियां हैं। अब ऐसे में Rahul Gandhi की जो Bharat Nyay Yatra है वो कितना अपना इंपैक्ट डाल पाती है, ये जो है देखने वाला होगा। अब आपको यह भी बता दें कहां कहां कितनी सीटें हैं, यानी जो 355 लोकसभा सीटों की हम बात कर रहे हैं इन चौदह राज्यों की, उनमें आप देखिए मणिपुर में दो है, मेघालय में दो है, नागालैंड में एक है, पश्चिम बंगाल में बयालीस है। यहाँ टीएमसी का पलड़ा भारी रहता है। पिछली बार 2019 में 18 सीटों पर 42 में से भारतीय जनता पार्टी को भी जीत मिली थी। अब पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी राहुल की Bharat Nyay Yatra को अपना कितना समर्थन देती हैं, यह भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि इस यात्रा के जरिए कहीं ना कहीं india जो गठबंधन है, एक नरेंद्र मोदी के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो एक india गठबंधन बनकर तैयार हुआ है, उसकी भी कहीं ना कहीं आप देखिए कि अग्नि परीक्षा होने वाली है कि आखिर जो विपक्षी दलों के नेता हैं वो Rahul Gandhi की Bharat Nyay Yatra को अपना कितना समर्थन देते हैं। बिहार में देखिए, बिहार में भी congress सरकार में है, nitish kumar मुख्यमंत्री हैं, आरजेडी भी सरकार का हिस्सा है। अब यहाँ आरजेडी और जेडीयू से राहुल की यात्रा को कितना समर्थन मिलता है यह भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि बिहार में लोकसभा की कुल 40 सीटें हैं, असम में 14 सीटें हैं और झारखंड में भी 14 सीटें हैं जहां शिबू सोरेन मुख्यमंत्री हैं, वो भी india गठबंधन का हिस्सा है। अब इन राज्यों में खासकर बिहार, बंगाल और झारखंड में राहुल की Bharat Nyay Yatra को कितना समर्थन मिलता है, सरकार में बैठे लोग और सरकार के जो नेता हैं वो nitish kumar हो, शिबू सोरेन हो, ममता बनर्जी हो, वो कितना समर्थन देती हैं, ये भी देखना दिलचस्प होगा। हालांकि congress तो इन सारे नेताओं को न्योता भेजेगी, और उनसे यात्रा में शामिल होने के लिए भी अनुरोध करेगी। लेकिन अब वो कितना अब उस यात्रा को अपना समर्थन देते हैं, ये एक बेहद जो है दिलचस्प बात होने वाली है। ओडिशा में 21 सीटें हैं, मध्य प्रदेश में 29 हैं, राजस्थान में 25, गुजरात में 26, उत्तर प्रदेश में 80, छत्तीसगढ़ में 11 और महाराष्ट्र की 48 सीटें Rahul Gandhi की यात्रा को लगभग ये कवर करेंगी, इन राज्यों से होकर जाएंगी। और इन इन राज्यों में इतनी सीटें हैं, उड़ीसा में 21, एमपी में 29, छत्तीसगढ़ 11, राजस्थान 25, उत्तर प्रदेश 80, गुजरात 26 और महाराष्ट्र 48। मतलब इतनी सीटों पर ये जो राज्य हैं, 14 राज्य हैं, उनमें से इन इन राज्यों की इतनी सीटें हैं और इन सीटों पर जब Rahul Gandhi जाएंगे तो कितना असर डाल पाएंगे, मतदाताओं के बीच जो अपना विश्वास है उसको कितना कायम कर पाते हैं, जो congress का एक खोया जनाधार है उसको कितना हासिल कर पाते हैं, ये बड़ी चुनौतियां रहने वाली हैं। लेकिन निश्चित तौर पर 2024 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले Rahul Gandhi की ये जो यात्रा है वो निश्चित तौर पर congress के लिए एक बड़ा मील का पत्थर भी साबित हो सकती है, क्योंकि जब पहली बार Rahul Gandhi ने bharat jodo yatra की थी उसकी सफलता भी उनको मिली, पार्टी को मिली। कर्नाटक हो, तेलंगाना हो, इन राज्यों में जब विधानसभा चुनाव हुए तो माहौल बदला, congress के पक्ष में मतदाताओं ने मतदान किया और congress की सरकार बनी। अब इतनी राज्यों से फिर से गुजरेगी और खासकर 24 चुनाव से ठीक पहले अब कहां-कहां Rahul Gandhi का कितना इंपैक्ट पड़ता है ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन जो 14 मार्च से बी-, अ, 14 जनवरी से 20 मार्च के बीच जो राहुल की Bharat Nyay Yatra होने वाली है उस पर लोगों की निगाहें होंगी, खासकर भारतीय जनता पार्टी की भी निगाह होगी। वो Rahul Gandhi के मूव को देखना चाहेगी और इस दौरान ये भी देखना होगा Rahul Gandhi लगातार ओबीसी, आदिवासी और तमाम जो एक, अ, वर्ग विशेष को लेकर बात कर रहे हैं, अब Bharat Nyay Yatra के दौरान वो इन मुद्दों पर कितना बात करते हैं और जनता से कितना कनेक्ट हो पाते हैं और जनता का कितना समर्थन उनको 24 चुनाव में मिलता होगा, ये देखना दिलचस्प होगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।